Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे modern history का next most important chapter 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 number 14, जहां पर हम जानने वाले प्रथम विश्व युद्ध एवं राष्ट्रवादी प्रत्युत्तर, यानी First World War जब हो रहा था 1914 से लेकर 1918 तक, उस समय क्या हमारे देश में चल रहा था, क्या राष्ट्रवादियों के द्वारा प्रत्युत्तर दिया जा रहा था। तो बेसिकली हमारा जो फ्रीडम स्ट्रगल है वो कहाँ तक पहुंचा, और ये वो टाइम पीरियड था, ये एग्जैक्टली अगर आप देखो First World War वाला 1914 से 18 तक, जब भारत में उग्र राष्ट्रवादी और जो उदारवादी थे उनके बीच में कहीं ना कहीं फूट पड़ी थी, और जो आतंकवादी जिनको हम बोल रहे थे कि क्रांतिकारी आतंकवादी या फिर उनको आ, आ, बोला जाता है क्रांतिकारी, ओके, रेडिकल्स बोलते हैं। तो बेसिकली जो क्रांतिकारी थे उनका ये टाइम पीरियड था, ठीक है। तो First World War के समय क्या स्थिति चल रही है विदेशों में, देश में, वो सारी चीज़ें इस चैप्टर में बताने वाला है। First World War का क्या इंपैक्ट पड़ा वो बताने वाला है। हमारे काम की जितनी चीज़ें होंगी हम यहाँ पर वही देखने वाले हैं, क्योंकि ये हम पढ़ रहे हैं modern history. कुछ ऐसे सेक्शंस भी आएंगे जहाँ पर थोड़ा सा वर्ल्ड हिस्ट्री टच कराते हुए आपको लेकर चलेगा, लेकिन हमें वहाँ पर बहुत डेप्थ में नहीं जाना है। जब आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री की क्लासेस चलेंगी तभी हम वो कवर करेंगे, क्योंकि बेसिकली वो एक स्टोरी है, तो स्टोरी को समझने के लिए अच्छा खासा आपको टाइम चाहिए होगा, तो हम उधर अननेसेसरी नहीं जाएंगे, ठीक है। बाकी हमारे कुछ कोर्सेज है, तो आप में से जो भी बच्चे आने वाले एक साल, दो साल, तीन साल में यूपीएससी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं, आप इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अभी 2024 का प्रीलिम्स बहुत पास आ चुका है, तो फरवरी स्टार्ट हो चुका है, मार्च अप्रैल, बस आपके पास तीन महीने हैं, मई में तो आपका पेपर ही है। तो इन तीन महीने में आपको रिवीजन करना और रिवीजन के साथ साथ mock test, previous year question जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके लगाना है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमारा जो प्लेटफॉर्म है ये भी आपके लिए एक मॉक टेस्ट कंडक्ट करा रहा है, जहाँ पे डेली बेसिस पे आपका टेस्ट लिया जाएगा, टॉपिक वाइज चीज़ें यहाँ पर पूछी जाएंगी, all India rank, detail analysis सब कुछ प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया। देखो मॉक टेस्ट जरूर देना, क्वेश्चंस के साथ में कोई खिलवाड़ नहीं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं हम हमारे चैप्टर को, प्रथम विश्व युद्ध एवं राष्ट्रवादी प्रत्युत्तर। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा First World War के कंटेक्स्ट में चीजों को लेकर चलेगा, उस टाइम पीरियड के बारे में बात करेगा। आप जब भी इसे पढ़े ना इस चैप्टर को, आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए टाइम पीरियड कौन सी बात कर रहे हैं, 1914 से लेकर 1918 तक की। ये कौन सा टाइम पीरियड है? ये वही टाइम पीरियड है जब, ये वो टाइम पीरियड है जब हम देखते हैं कि भारत में क्या था, उदारवादी उग्रवादी बढ़ चुके थे 1907 में ही, है ना। कांग्रेस का बंटवारा हो चुका था, ठीक है, कांग्रेस जो है वो विभाजित हो चुकी थी। दूसरा हमने देखा था कि आ, मुस्लिम लीग है, 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हो चुका था, ठीक है। ये वो टाइम पीरियड है जब हमें कुछ क्रांतिकारियों के द्वारा गतिविधियां करते हुए दिखाई दिए दे रहे थे, देश में भी देश के बाहर भी, तो क्रांतिकारी गतिविधियां भी दिखाई दे रही थी। सभी के समझ में आ गया। अब इसी टाइम पीरियड में वर्ल्ड में हमें यूरोप में जो कुछ दो ग्रुप्स दिखाई देते हैं जो आपस में भिड़ जाते हैं, जिसको हम First world war के नाम से जानते हैं। वर्ल्ड वॉर विश्व युद्ध, यानी कि जब विश्व के कुछ देश एक तरफ हो जाए, कुछ देश एक तरफ हो जाए और आपस में लड़ेंगे। और कौन लड़ेगा भाई, ये कौन सा टाइम है? कोलोनाइजेशन का टाइम पीरियड है, साम्राज्यवाद का युग था। इस समय यूरोपियन कंट्रीज ही अलग अलग कॉन्टिनेंट के अलग अलग देशों पर अपना साम्राज्य स्थापित कर रही थी। तो यही कंट्रीज आपस में भिड़ जाएंगी, किसके लिए? पावर के वर्चस्व के लिए, पावर के लिए, सुप्रीमेसी के लिए ये आपस में लड़ेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। क्या बोल रहा है? प्रथम विश्व युद्ध एवं राष्ट्रवादी प्रत्युत्तर। First world war 1914 से 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, अमेरिका, इटली तथा जापान एक ओर, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, तुर्की दूसरी ओर। बोल रहे हैं कि First World War में हमें दो ग्रुप दिखाई दिए। अब दो ग्रुप में जरूरी नहीं है सारी कंट्री आपकी यूरोप की हो, कुछ हमारी एशिया की भी पावरफुल कंट्री हमें दिखाई देती है। तो First World War में एक तरफ कौन था आपका? तो एक तरफ ग्रुप था ब्रिटेन, वो देश जो हम पर रूल कर रहा है, हमें कॉलोनी बना के रखा हुआ है। दूसरा ब्रिटेन का एक साथी नीचे यहाँ पे पड़ता है फ्रांस। इधर आ जाइए एशिया कॉन्टिनेंट का हमें देश दिखाई देता है रशिया। इधर आ जाइए हमें दिखाई देता है यूएसए, जो आपका नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में पड़ता है। यूरोप का ही एक और छोटा सा देश मेडिटेरेनियन सी से लगता है उसका कोस्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं, इटली बोलते हैं। ठीक है, और एशिया का ही एक देश हमें दिखाई दे रहा है जिसको, जिसके लिए टर्म यूज कर रहा है जापान। दूसरा ग्रुप यहाँ पर किसकी बात कर रहा है? जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, तुर्की दूसरी ओर थे। ठीक है, तो जर्मनी कहाँ है? इधर आ जाइए, फ्रांस के पड़ोस में हमें दिखाई दे रहा है कौन? जर्मनी। तो जर्मनी First World War में भी, सेकंड वर्ल्ड वॉर में भी ब्रिटेन के खिलाफ ही था। दूसरी तरफ आ जाइए, हमें दिखाई देता है क्या? हंगरी, तुर्की, ये सब जो है यहाँ पर यूरोपियन ही कंट्रीज हमें दिखाई देती हैं। हंगरी हो गया, तुर्की हो गया, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। इतना इंपॉर्टेंट अभी के कंटेक्स्ट में तो नहीं है, अभी के कंटेक्स्ट में हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है? वो है ब्रिटेन। ठीक है, तो ब्रिटेन ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वर्ल्ड वॉर में इन्वॉल्व था। ठीक है, तो इस यह काल मुख्यतः राष्ट्रवाद की परिपक्वता का काल था। अब देखो इस टाइम जो वहां पे First World War चल रहा है, ये भारत में वो फेज चल रहा था जब नेशनलिज्म जो है वो एक अपने डेवलपिंग स्टेज से डेवलप स्टेज की तरफ मूव कर रही होती है, यानी विकासशील चरण से विकास की ओर ये मूव करती है। ये वो टाइम पीरियड हमें दिखाई देता है। ठीक है, आ, ओके, आगे बढ़ जाते हैं। उदारवादियों ने इस युद्ध में ब्रिटेन का समर्थन ताज के प्रति निष्ठा का कार्य समझा। अब ये पूरा स्टोरी बता रहा है, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, ये बोल रहा है कहानी है बस। इसमें बोल रहा है कि देखो First World War हुआ, अब First World War हुआ तो फिर यहाँ पर जो भारत की पॉलिटिकल सिस्टम चल रही थी, कांग्रेस है, मुस्लिम लीग है, जो दो बड़ी पार्टी के रूप में हमें दिखाई दे रही, बेसिकली उनका क्या इस समय रवैया था, वो क्या ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही थी या फिर नहीं कर रही थी। देखो ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट करने का क्या, ब्रिटिश इंडियन आर्मी तो उन्हीं के अंडर में है, तो वो तो अपने हिसाब से उनको मूव कराएंगे, लेकिन ये भारत में उनके पक्ष में क्या बोल रहे हैं या विपक्ष में क्या बोल रहे हैं, तो जो उदारवादी थे उन्होंने इस युद्ध में ब्रिटेन का समर्थन ताज के प्रति निष्ठा का कार्य समझा। क्राउन रूल स्टार्ट हो चुका था 1858 से, और उनका कहना था क्योंकि इंडिया में क्राउन रूल चल रहा है और हमें क्राउन के प्रति अपनी ये जिम्मेदारी दिखानी चाहिए इस टाइम पीरियड पे जब यूरोप में वर्ल्ड वॉर हो रहा है। तो जो उदारवादी थे, कांग्रेस के उदारवादी धड़े थे, वो इसको अपनी निष्ठा समझ रहे थे और निष्ठा प्रति उन्होंने बोला कि हमको इनके तरफ में अपना ये दर्शाना चाहिए, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, उग्रवादियों की बात कर रहा है। अब उग्रवादी का क्या स्टेटस था, तो देखो उग्रवादी पहले, उग्र राष्ट्रवादी बेसिकली इन्हें हम बोलेंगे। तो ये जो उग्र राष्ट्रवादी है ये पहले कांग्रेस से अलग हो चुके थे। ये वो टाइम पीरियड है जब उग्र राष्ट्रवादियों ने अपनी विचारधारा में थोड़े से परिवर्तन ला दिए थे, क्योंकि इन्हें पता था अलग होके तो चीजें सही नहीं होंगी। तो उग्र राष्ट्रवादी जिनमें तिलक भी सम्मिलित थे, इसमें हमें तिलक भी दिखाई देते हैं, इन्होंने युद्ध में ब्रिटेन का समर्थन किया। ये जो हमेशा बोल रहे थे कि भाई ब्रिटिश भारत में रूल नहीं करना चाहिए, स्वराज स्वशासन की बात कर रहे थे, अब तिलक ने अपना थोड़ा सा अप्रोच चेंज कर लिया था इस समय 1914 के First World War में, क्योंकि वो चाहते थे कि उदारवादियों का सपोर्ट उनको मिले। तो इसलिए अब वो भी क्या बोलेंगे कि इस युद्ध में हमें ब्रिटेन का समर्थन करना चाहिए, क्योंकि उन्हें आशा थी कि युद्ध के पश्चात ब्रिटेन भारत में स्वशासन के संबंध में ठोस कदम उठाएगा। और ये इसको थोड़ा सा दूसरे डायरेक्शन में लेकर चल रहे हैं कि ब्रिटेन का हम सपोर्ट करेंगे और जब ब्रिटेन वर्ल्ड वॉर से उभर कर आएगा तब हम उनसे अपनी डिमांड रखेंगे। ओके, तो उदारवादियों ने कहा बिल्कुल अब तुम समझदारी की बात कर रहे हो, पहले तुम गलत बात कर रहे थे, ठीक है। जबकि क्रांतिकारी, अब जो रिवॉल्यूशनरीज थे वो इस समय इन दोनों से ही मेलजोल नहीं खाते थे। हम पहले भी चैप्टर में डिस्कस करके आए हैं कि कैसे रिवॉल्यूशनरीज को जैसे ही पता लगा First World War स्टार्ट हो रहा है, सब दौड़कर किधर जाते हैं, जर्मनी, क्योंकि जर्मनी किसके अगेंस्ट था, ब्रिटेन के अगेंस्ट था। तो उन्होंने क्या सोचा कि दुश्मन, सॉरी, दुश्मन का दुश्मन क्या हो जाएगा, आपका दोस्त हो जाएगा। तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम जर्मनी के साथ में यहाँ पर थोड़ा सा अलायंस बनाएं और ब्रिटेन जो हम पर रूल कर रहा है उसको किनारा किया जाए, उसको कॉर्नर किया जाए। तो जो रिवॉल्यूशनरीज थे उन्होंने सिचुएशन का फायदा उठाया। उनका मानना था कि यह युद्ध ब्रिटेन के विरुद्ध आतंकवादी गतिविधियों का अच्छा, आ, अच्छे तरीके से संचालन का समय, हमें इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहिए और जब ब्रिटिश के खिलाफ जर्मनी लड़े तो जर्मनी के साथ मिल जाना चाहिए। ये वो टाइम पीरियड अगर हम जर्मनी का फेवर ले लेते तो हम ब्रिटिश को भारत से उखाड़ फेंकेंगे, ठीक है। तो ये तीनों का अप्रोच आपने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। ओके, आगे बढ़ते हैं। इस दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका में गदर पार्टी, यूरोप में बर्लिन कमेटी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध क्रांतिकारी गतिविधियां चालू रखी। तो जो रिवॉल्यूशनरीज है वो इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहते थे। तो ये बोल रहा है कि यूएस में जो गदर पार्टी थी वो बहुत एक्टिव हो गई और इसी तरह यूरोप में बर्लिन कमेटी जो बनी थी उसने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध क्रांतिकारी गतिविधियां और तेजी से चलानी चालू की। इनके साथ ही भारतीय सैनिकों के द्वारा भी कुछ छिटपुट स्थानों पर रिवोल्ट हमें दिखाई दिए, जैसा हमने वहां पर डिस्कस करा था, जैसे सिंगापुर आदि जगह पर। अब भारतीय सैनिक का क्या मतलब है, भा, भारत में जो ब्रिटिश रूल कर रहे हैं उस रूल को चलाने के लिए वो क्या कर रहे हैं, एक सेना बना रहे हैं और उस सेना को बोलते हैं ब्रिटिश इंडियन आर्मी। ओके, तो ये जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी, बोल रहे हैं कि इन्होंने भी कहीं छोटे मोटे विद्रोह किए, जैसे सिंगापुर वगैरह में देखा गया था। क्रांतिकारी आतंकवादी गतिविधियां इन्होंने संपन्न कराई, क्योंकि उस जगह पर रिवॉल्यूशनरीज का काफी इंपैक्ट था और उसकी वजह से वहां पर ब्रिटिश इंडियन आर्मी ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ विद्रोह किया था।
क्रांतिकारी आतंकवादियों ने ब्रिटेन के शत्रुओं जर्मनी और जर्मनी और तुर्की तुर्की से आर्थिक और सैन्य सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया। इनका कहना था कि भाई हमको इकोनॉमिकली सपोर्ट चाहिए, हमको मिलिट्री वाइज भी सपोर्ट चाहिए, जब हमारे पास अच्छी बंदूक होगी, अच्छे हमारे पास में आ, क्या बोलते हैं बम वगैरह होंगे, तभी तो हम ब्रिटिश के खिलाफ अपनी हिंसात्मक गतिविधियां चला पाएंगे। तो ये बेसिकली तुर्की जो हो गए या फिर जर्मनी जो ब्रिटिश के खिलाफ वॉर लड़े, उनका फेवर लेना चाह रहे थे इकोनॉमिकली भी और मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले तो आपने विचारधारा यहाँ पर डिस्कस कर लिया, क्या स्टेटस चल रहा है ओवरऑल। अब बढ़ते हैं आगे, होम रूल लीग आंदोलन, इस मूवमेंट पे क्या चल रहा है? इस मूवमेंट पे कोई बहुत बड़ा मूवमेंट तो नहीं चल रहा है, लेकिन एक ऐसा मूवमेंट स्टार्ट करा तिलक और एनी बेसेंट ने मिलकर, जिस मूवमेंट ने एक दूरगामी इंपैक्ट डाला। समझ में आ गया कि जब वो स्टार्ट हुआ था आंदोलन तब तो बहुत बड़ा नहीं दिखाई दिया, या आज भी बहुत बच्चे होम रूल लीग आंदोलन को बहुत कुछ खास मानते नहीं है, या इस लीग ने जो काम किया उसको बहुत कुछ खास नहीं मानते। तो जब इस लीग का गठन हुआ तो तो ये बहुत हमें आ, आ, विस्तृत रूप में नहीं दिखाई दी, लेकिन इसने इम्पैक्ट बहुत दूर तक डाला। कैसे, वो हम देखते हैं। प्रथम विश्व युद्ध से उत्पन्न परिस्थितियों का एक अधिक प्रभावशाली प्रतिक्रिया हुआ क्या? एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक का home rule league. Home rule league मतलब ये लीग बनाया जाएगा जो बेसिकली किस पर बात कर रहा है, वही स्वशासन, होम रूल, ठीक है। लेकिन स्वशासन होम रूल की अपनी एक स्ट्रेटेजी होगी, मतलब ये एक पृष्ठभूमि तैयार कर रहे थे। देखो ब्रिटिश से इन्हें उम्मीद थी किनको, रिवॉल् सॉरी उग्र राष्ट्रवादियों को, कि जब First World War में हम इनको सपोर्ट करेंगे, वर्ल्ड वॉर के बाद ये हमें सेल्फ रूल करने देंगे, सेल्फ गवर्न करने देंगे। लेकिन उसके पहले हमको बैकग्राउंड बनाना है ना, तो ये जो होम रूल लीग है ये उसी सेल्फ रूल की प्रायोरिटी लेवल पर प्रिपरेशन हम बोल सकते हैं। होम रूल लीग आंदोलन प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात उत्पन्न हुई परिस्थितियों में भारतीयों की कम प्रभावशाली प्रतिक्रिया के रूप में सामने आया। मतलब बहुत ही बड़ा कोई मूवमेंट या बहुत ज्यादा यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं सामने निकल कर आया, कोई प्रतिक्रिया हमें बड़े लेवल पर नहीं दिखाई दे रही है, किंतु स्वतंत्रता आंदोलन की प्रक्रिया में इसने अपनी महत्वपूर्ण छाप छोड़ी। यानी आगे जो हमारे फ्रीडम स्ट्रगल दिखाई देगा वहां पर होम रूल लीग ने बैकग्राउंड प्रिपेयर करा, पृष्ठभूमि तैयार करी, वो अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है। भारतीय होम रूल लीग का गठन, मतलब एक लीग बनाया जाएगा जिसमें कुछ लोग जुड़ेंगे और जुड़कर ब्रिटिश के सामने डिमांड करेंगे रिस्पेक्टफुली सभा के द्वारा कि हम चाहते हैं कि आप हमें होम रूल जो है वो करने का अधिकार दीजिए जैसे ही वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है। तो भारतीय होम रूल लीग का गठन, आयरलैंड में भी इस तरह का होम रूल लीग बनाया गया था। तो आयरिश जो होम रूल लीग था यूरोपियन, वहां से प्रेरणा लेके भारत में होम रूल लीग का गठन किया गया था और एनी बेसेंट तिलक इसके नए स्वरूप के अगुवा थे। देखो एक ही चीज हो सकती है लेकिन जगह के हिसाब से उसका तरीका बदल सकता है। वो आयरलैंड था, वहां के हिसाब से होम रूल के लिए कुछ अलग डिमांड्स थी। इंडिया के हिसाब से एनी बेसेंट और तिलक ने एक नई तरीके की व्यवस्था होम रूल के अंतर्गत मांगी थी। ओके, आंदोलन प्रारंभ होने के लिए उत्तरदायी कारक बोल रहा है कि क्या रीजन था कि हम होम रूल लीग की फॉर्मेशन करते हैं या होम रूल लीग बनाया जाता है। राष्ट्रवादियों के एक वर्ग का मानना था कि सरकार का ध्यान आकर्षित करते हुए उस पर दबाव डालना आवश्यक है। मतलब ये बोल रहे हैं राष्ट्रवादियों का एक वर्ग, मतलब कौन सा वर्ग, तो आपको पता है कि ये जो उग्र राष्ट्रवादी है इन्होंने क्या बोला कि First World War में हमें नो डाउट ब्रिटिश गवर्नमेंट का सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन हमको अपनी डिमांड को भी ब्रिटिश सरकार के कान में डालते रहना चाहिए। और उस डिमांड को उनके कान में डालने के लिए क्या, होम रूल लीग का फॉर्मेशन करते हैं जो डिमांड को उनके सामने दिखाए। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि राष्ट्रवादियों के एक वर्ग का मानना था कि सरकार का ध्यान समय समय पर आकर्षित होते रहना चाहिए, उन पर हमें दबाव डालते रहना चाहिए। तो इस वजह से उन्हें लगा कि हमें एक इस तरह का लीग फॉर्मेशन करना चाहिए। समझ में आ गया, जो होम रूल की बात या उसका पृष्ठभूमि तैयार रखे। मॉर्ले मिंटो सुधार, ये सुधार कब आया था? 1909 में। जब आप पॉलिटी की क्लासेस लेंगे या पॉलिटी के आप लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं तो उसमें फर्स्ट चैप्टर है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जिसमें सारे एक्ट बता रखे ब्रिटिश के रूल टाइम पीरियड में। तो 1909 में उस समय भारत का सचिव जो ब्रिटेन में बैठा हुआ था मॉर्ले था, और भारत का गवर्नर जनरल या वॉइसराय मिंटो उस समय था भारत के अंदर। ओके, तो मॉर्ले और मिंटो ने काफी सारे सजेशन दिए थे ब्रिटिश पार्लियामेंट को जब भारत के लिए एक नया कानून बनाकर लाया जाना था, और वो कानून 1909 में भारतीय परिषद अधिनियम या फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म के रूप में हमें दिखाई देती है। तो जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म लाया गया था इसका वास्तविक स्वरूप सामने आने पे नरमपंथियों का भ्रम भी थोड़ा सा दूर हो गया था, क्योंकि आपको पता है ना कि जब पार्टीशन हुआ था, मतलब जब स्प्लिट हुई थी कांग्रेस, तो उदारवादियों को बड़ा ब्रिटिश गवर्नमेंट से प्रेम था, मोह था कि गवर्नमेंट ठीक है, थोड़ा सा इसका आंख खोलने का जरूरत है और ये कोई ना कोई अच्छा कानून बनाकर लाएगी। लेकिन 1909 का एक्ट आया तो ये बेचारे शॉक इनको लग गया, मतलब धक्के में चले गए, गड़बड़ कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। तो इस बार नरमपंथी भी कहीं ना कहीं इसके फेवर में हमें दिखाई देंगे। प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन द्वारा भारतीय संसाधनों का खुला खुला खुली तरीके से प्रयोग किया जा रहा था। First world war है, सेना की जरूरत है, खाद्य आपूर्ति की जरूरत है, वर्ल्ड वॉर हो रहा है यूरोप के अलग अलग देशों में, तो वहां से जिन चीजों की सप्लाई हो रही थी ब्रिटेन में वो सब अवरुद्ध हो रही थी। भारत में तो वॉर नहीं हो रहा है, तो भारत से उन चीजों की सप्लाई पूरी की जा रही थी, जिसकी वजह से भारत में खाद्य संसाधनों की कमी हो रही थी, महंगाई बढ़ रही थी। इवन वहां पे जितना ज्यादा वॉर पे एक्सपेंडिचर बढ़ रहा था उतने ज्यादा इंडियंस जो थे उन पे टैक्सेस इंपोज किए जा रहे थे, रेवेन्यू बढ़ाया जा रहा था। तो कुल मिला के वर्ल्ड वॉर उधर हो रहा है, ब्रिटेन विश्व युद्ध लड़ा है जिसका भारत से कोई लेना देना नहीं था। लेकिन त्राहिमाम किधर मच गया? भारत में मच गया, क्योंकि भारत में आवश्यक वस्तुओं की कमी, और कमी होने पे क्या होगा, जब भी किसी चीज की डेफिशिएंसी होगी इमीडिएटली उसका प्राइस बढ़ जाएगा। कम वस्तु होगी तो क्या होगा, रेट बढ़ जाएगा ना। जैसे आपने देखा था कोविड का सेकंड वेव आया था, ऑक्सीजन सिलेंडर की कितनी डिमांड बढ़ी थी, मतलब लोग दस दस हजार पचास पचास हजार कितने में बेच रहे थे।
जो आ, मतलब क्योंकि उसकी डिमांड थी, डिमांड होगी बहुत ज़्यादा और सप्लाई कम हो गई तो तुरंत, तो ऐसे ही भारत में महंगाई बढ़ी थी तो भारतीय परेशान थे, तो कहीं ना कहीं इनके दिमाग में ये चीज़ चल रही थी कि हमें ब्रिटिश सरकार को थोड़ा सा ये बताने की ज़रूरत है। युद्ध के पश्चात श्वेत की अजेयता का भ्रम भी टूट गया, क्योंकि इस वॉर में एशियन कंट्रीज भी शामिल थी। तो जब एशियन कंट्रीज यूरोपियन कंट्रीज के अगेंस्ट वॉर लड़ रही हैं और उनको हरा रही है, तो ये जो काले गोरे का था ना कि भाई गोरा जीतेगा काला हारेगा, नहीं काला भी जीत रहा है, ठीक है, तो वो श्वेतों की अजेयता, उनको कोई पराजित नहीं कर सकता, ये कंसेप्ट टूटा। जून 1914 में बाल गंगाधर तिलक जेल से रिहाई हो गए। एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या था होम रूल लीग की स्थापना में, वो ये था कि तिलक रिहा हुए जेल से, उनको जेल में उसी समय कूट पीट के डाल दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब कांग्रेस स्प्लिट हुई थी सूरत सेशन के बाद। तो जून 1914 में बाल गंगाधर तिलक जेल से रिहा हुए। और कभी कभी क्या होता है कि जब हम बहुत शांति से बैठते हैं तभी हमें क्या होती है, ज्ञान प्राप्ति। देखो गौतम बुद्धा, महावीर स्वामी, क्या सबको ज्ञान प्राप्ति हुई, कैसे ध्यान कर रहे थे। तो जब हम बहुत बोलते हैं तब नहीं, जब हम एकदम चुप होते हैं ना, शांत होते हैं ना, तब हमको कभी-कभी लाइफ की रियलिटी समझ में आती है। शांत रहकर देखेगा बहुत कुछ ज्ञान मिलेगा। तो ऐसे ही यहाँ पर हुआ कि बाल गंगाधर तिलक जेल में थे, उस समय उन्होंने सेल्फ एनालिसिस किया, चीजों को एनालिसिस किया और उन्हें समझ में आया कि कई जगह पर उग्र राष्ट्रवादियों को भी झुकने की जरूरत है उदारवादियों की ओर। तो जब अब की बार वो जेल से रिहा होंगे तो थोड़े से अलग सोच के साथ आयरलैंड के होम रूल लीग के तर्ज पे उन्होंने प्रशासकीय सुधारों की मांग की। अब ये थोड़ा सा स्टार बना लो, ये छोटा सा जो शब्द है ना, ये अपने आप में बहुत भारी भरकम है। प्रशासकीय सुधार, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की बात पहली बार बाल गंगाधर तिलक कह रहे हैं। लाल बाल पाल घोष जो बोल रहे थे अब तक स्वराज है ना, सेल्फ गवर्नमेंट की बात कर रहे थे, अब वो बोलेंगे कि हमें प्रशासकीय सुधार की जरूरत है। जो उदारवादी बोलते थे कि ब्रिटिश रूल कर रहे हैं ठीक है, लेकिन थोड़ा सा सही तरीके से, तो अब तिलक भी बोलेंगे कि भाई हमको प्रशासकीय सुधारों की मांग करनी है और उसके लिए हम होम रूल लीग का फॉर्मेशन करेंगे। तिलक ने कहा कि हिंसा के प्रयोग से भारतीय स्वतंत्रता की प्रक्रिया में रुकावट आएगी, इसलिए हमें हिंसा नहीं करना है, हमें ब्रिटिश के सामने लीग बनाकर अपना बात रखना है कि भाई आप प्रशासकीय सुधार करिए, इसकी जरूरत है। उदारवादी खुश कि भाई बहुत होशियार बन के आए जेल से। 1896 में आयरलैंड का थियोसोफि, थियोसोफिस्ट महिला थी एनी बेसेंट, वो भारत आई। भारत आते उन्होंने भी ये एक्टिविटी चालू कर दी। प्रथम विश्व युद्ध के उपरांत उन्होंने भी भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को समर्थन दे, देने हेतु आयरिश होम रूल लीग के नमूने पे भारत में आंदोलन प्रारंभ करने का निर्णय लिया। तो ये भी चाहती थी कि भाई मैं भी नेशनल मूवमेंट में पार्ट करूं और उसके वजह से इन्होंने डिसाइड किया कि हम वहां के होम रूल लीग के तर्ज पे कुछ यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने डिमांड रख सकते हैं। इस लीग के माध्यम से वो अपने विचारों को जनता तक प्रसारित कर अपना कार्यक्षेत्र बढ़ाना चाहती थी। बेसिकली ये जो लीग बनने वाली थी, ये लीग क्या करने वाली थी, अलग अलग तरीके से लोगों को राजनीतिक रूप से शिक्षित करने वाली थी।
अच्छे लेवल पर शिक्षित करने वाली थी और ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने अपनी कुछ डिमांड थी बहुत पोलाइटली ये रखने वाली थी। लीग, अब लीग की बात कर रहा है, होम रूल लीग का गठन कैसे कब हो रहा है? 1914 में नरमपंथियों और अतिवादी, नरमपंथी मतलब उदारवादी, अतिवादी मतलब उग्र राष्ट्रवादी, तो नरमपंथी और अतिवादियों अतिवादियों के बीच समझौता होने की कोशिश की गई, लेकिन कुछ खास परिणाम नहीं निकल पाया। मतलब ये कि थोड़ा सा वो मनमुटाव बढ़ा रह गया। मतलब होता है ना, पहली बार आप आपके पीछे बहुत लड़ाई झगड़ा, पहली बार मिले, अरे यार मतलब बहुत गिला शिकवा है, तू उसको दो बात बोल रहा है, वो तुझको दो बात बोल रहा है, वो नहीं। लेकिन जब दूसरी बार मिल रहे तो थोड़ा सा शांति, तीसरी बार में और ठहराव आता है। तो ऐसा ही था कि 1914 में नरमपंथी और अतिवादियों के मध्य समझौते के प्रयासों जो है वो थोड़े से असफल हुए। इसके पश्चात बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट, इन दोनों ने डिसाइड किया, पहले इन्होंने डिसाइड किया था कि कांग्रेस को एक करते हैं, उसके बाद से हम इस प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। लेकिन 1914 में जब अपने इन प्रयासों में ये सक्सेसफुल नहीं हुए तो इन्होंने डिसाइड किया कि हमें खुद ब खुद इस दिशा में कदम उठाना चाहिए, हमें देरी नहीं करनी चाहिए होम रूल लीग के फॉर्मेशन में। 1915 के प्रारंभ में एनी बेसेंट ने भारत और अन्य उपनिवेशों में स्वशासन की स्थापना हेतु अभियान प्रारंभ कर दिया। मतलब लोगों को इस दिशा में शिक्षित करना चालू कर दिया अन्य अपने जो भी मेंबर्स थे उनके माध्यम से। उन्होंने जनसभाएं आयोजित की। करता क्या था होम रूल लीग? बेसिकली जनसभाएं आयोजित करना, लोगों को इकट्ठा करना, उनको इस बारे में राजनीतिक रूप से जागृत करना, है ना। न्यू इंडिया और कॉमनवील, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है, ये दो पत्रिकाओं के नाम फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है स्टेट पीसीएस में या यूपीएससी कहीं एक स्टेटमेंट भर सकता है। तो न्यू इंडिया और कॉमनवील नामक पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ करती है कौन? Annie Besant. Home rule league की जो बातें हैं वो लोगों तक पहुंचाने के लिए, उनको राजनीतिक रूप से शिक्षित करने के लिए इन पत्रों के माध्यम से उन्होंने अंग्रेज सरकार के सम्मुख भारत में स्वशासन की स्थापना की मांग को दृढ़ता से उठाया कि हम चाहते हैं कि इंडिया में सेल्फ रूल आना चाहिए। 1915 में कांग्रेस का एनुअल सेशन हुआ, हर साल कांग्रेस की बैठक होती थी। तो 1915 में कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट जो है वो अपनी ये बात रखते हैं, वो अपना ये होम रूल लीग का कंसेप्ट रखते हैं। हालांकि होम रूल लीग वाला कंसेप्ट तो बहुत सक्सेसफुल नहीं हो पाया, लेकिन कहीं ना कहीं जो उदारवादियों को वो सम्मिलित करना चाह रहे थे उस पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा इनको सक्सेसफुल मिल, थोड़ा सा इन्हें सक्सेस मिलता है। तो कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन 1915 में तिलक और एनी बेसेंट को थोड़ा बहुत अपने प्रयासों में सफलता मिली जो वो चाह रहे थे। इस अधिवेशन में यह निर्णय लिया गया कि उग्रवादियों को पुनः कांग्रेस में सम्मिलित कर लिया जाएगा। उदारवादियों ने सोचा कि हाँ भाई ठीक है, अब वो मौका है जब हमें मिल के वापस से काम करना होगा। तो डेफिनेटली इस क्षेत्र में तो सक्सेस मिला, लेकिन जो होम रूल लीग वाला कंसेप्ट था उसके लिए बहुत श्योर नहीं थी कांग्रेस के उदारवादी। तिलक ने भी बहुत ज्यादा अप्रोच नहीं किया। तिलक को लगा भी नया नया हम मिले हैं, दोबारा दोस्ती हुई है, गड़बड़ा ना जाए मामला, तो उन्होंने सोचा कि हम इसको इंडिविजुअली लेकर चलेंगे, ठीक है। यद्यपि अधिवेशन में एनी बेसेंट अपनी होम रूल लीग की योजना के लिए कांग्रेस का समर्थन प्राप्त करने में असफल रही थी। इसके पश्चात एनी बेसेंट ने स्वयं के प्रयासों से होम रूल लीग के कार्यों को आगे बढ़ाने का घोषणा कर दिया। उन्होंने बोला ठीक है, कांग्रेस का सपोर्ट नहीं है, मैं अपने स्तर पर होम रूल लीग जो है उसका फॉर्मेशन करके लोगों को राजनीतिक रूप से शिक्षित करेंगे और ब्रिटिश सरकार पर लगातार हम दबाव बनाने की कोशिश करेंगे अहिंसा का प्रयोग करते हुए कि भाई होम रूल एस्टैब्लिश होना चाहिए और प्रशासनिक सुधार करना चाहिए। बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने किसी प्रकार के आपसी टकराव की संभावना, क्योंकि भाई दूध का जला छाछ भी फूक कर पिएगा और तिलक जी बहुत ढंग से जले थे जो कांग्रेस का स्प्लिट हुआ था, तो दोबारा से कोई वैचारिक मतभेद ना हो, वो इसके आड़े में ना आए लीग के, इस वजह से इन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग अलग अलग लीग की स्थापना करेंगे। दोनों ने पृथक पृथक लीग स्थापित किया, कि इन्होंने, तिलक जी ने और एनी बेसेंट ने। तिलक की होम रूल लीग के बारे में यहाँ पर बता रहा है। अब देखो कांग्रेस जो है वो कहीं ना कहीं एक हो चुकी है, लेकिन ये जो चाहते थे तिलक और Annie Besant home rule league, basically कोई वो मूवमेंट नहीं है, लेकिन लीग अपने लेवल पर ब्रिटिश सरकार के आगे डिमांड कर रही है, समझ में आ गया। उधर वर्ल्ड वॉर चल रहा है, इधर ये लगातार दबाव बना रही है। इसका उस समय तो नहीं, लेकिन आगे बहुत बड़ा इंपैक्ट दिखाई देगा। तिलक की होम रूल लीग, बाल गंगाधर तिलक ने अपनी होम रूल लीग की स्थापना कब की थी? अप्रैल 1916 में। फैक्चुअल डेटा है, थोड़ा देख लीजिएगा। अब जो तिलक की होम रूल लीग थी इसकी शाखाएं कहाँ कहाँ थी? लीग स्थापित हुआ, अलग अलग जगह पे इसकी ब्रांचेस खोली जा रही थी, जहां पे किसी व्यक्ति को इसका प्रमुख बनाया जाता था और वो वहां पर लीग की, होम रूल लीग की जो एक ऑब्जेक्टिव्स थे, उनके उद्देश्य थे, उसको ही प्रचार प्रसार प्रसारित करते थे। तो इसकी शाखाएं दिखाई देती कहाँ पर बच्चों? महाराष्ट्र में दिखाई देता है, कर्नाटका में दिखाई देता है, मध्य प्रांत वाला रीजन है और बरार वाला क्षेत्र है, यहाँ पर दिखाई देता ना, बीदर बरार ये वाला। तो बोल रहे हैं कि बेसिकली ये इसका कोर जोन था, यानी मध्य प्रांत है, महाराष्ट्र है और कर्नाटका। ये मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि एनी बेसेंट जो है वो भी अभी अपना होम रूल लीग स्थापित करेंगे। उनका कोर एरिया क्या था वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। इसे छह शाखाओं में संगठित किया गया, छह अलग अलग ब्रांचेस इसकी बनाए गए। स्वराज की मांग, अब ये तिलक जी की जो होम रूल लीग थी वो क्या बात कर रही थी? ये बोल रही थी स्वराज की मांग, भाषाई प्रांतों की स्थापना। भाषाई प्रांतों की स्थापना बहुत इंपॉर्टेंट है। 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लाया गया था आफ्टर इंडिपेंडेंस। इसके पहले तक हमारे देश में स्टेट और यूनियन टेरिटरी का स्ट्रक्चर भी नहीं था। हमारे देश में जितने भी रीजन्स है उसको बेसिकली चार पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया था, part A, part B, part C, part D, okay. और इसमें वही जो चीजें चली आ रही थी ब्रिटिश टाइम पीरियड तक वही चल रही थी। हालांकि जो हमारे देखो यहाँ पे तिलक जो बोल रहे हैं कि भाषाई प्रांतों की स्थापना भाषा के आधार पे, एक मेजर भाषा बोलने बोली भाषा बोली बोलने वाला जो क्षेत्र है वहां पर उसको एक राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए, ऐसे तिलक बोल रहे थे और ऐसे बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स ने बोला था। लेकिन आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है नहीं हुआ था ऐसा। तो फिर हमारे देश के लोगों ने कुछ मूवमेंट्स चलाए थे, स्पेशली जो आंध्र प्रदेश के तेलुगु भाषाभाषी क्षेत्र है वहां से कुछ डिमांड उठी। फाइनली 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लाया गया और स्टेट यूनियन टेरिटरी का स्ट्रक्चर हुआ। और पहली बार हमारे देश में भाषा के आधार पर, पहली बार नहीं, पहली बार तो खैर आंध्र प्रदेश बना था नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, लेकिन हाँ यहाँ पर हमें दिखाई देता है 52 53 करेक्ट कर लेना उसको। नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में बहुत सारे स्टेट बनेंगे लैंग्वेज के बेस पर। तो वो क्यों डिमांड उठी? क्योंकि पहले से ही हमारे फ्रीडम फाइटर्स इस दिशा में काम कर रहे थे। स्वराज की मांग होम रूल लीग बोल रही थी कि हमें होम रूल चाहिए, लेकिन अब जो इनका होम रूल का डिमांड था और पहले जो ये होम रूल की बात करें तो उसमें अंतर था। 1905 में जब ये होम रूल की बात करें, स्वराज की बात करें, तो ये मास मूवमेंट की बात कर रहे थे, जन आंदोलन। यहाँ पे कोई जन आंदोलन नहीं है, यहाँ पे जन को राजनीतिक रूप से शिक्षित करके अस, आ, क्या बोलते हैं, शांतिपूर्ण तरीके से सभाएं आयोजित करके ब्रिटिश सरकार पर दबाव बनाया जा रहा है कि इतने लोग आपसे ये चाहते हैं। ओके, इस तरीके का प्रेशर क्रिएट करना। तो स्वराज की मांग, भाषाई प्रांतों की स्थापना की ये बात कर रहे हैं। शिक्षा के प्रचार प्रसार को लीग ने अपना मुख्य लक्ष्य घोषित किया कि राजनीतिक रूप से लोगों को शिक्षित करना बहुत जरूरी है, उनको पता होना चाहिए। कई बार लोग बोलते हैं ना, बहुत सारे ऐसे मैंने आंदोलन देखे, लोग जाके 400-500 वहां बैठ जाते हैं, उनको एक्चुअली पूछो ये किस लिए हो रहा है मूवमेंट, उनको नहीं पता है। इसका ये कानून जिसकी डिमांड कर रहे हो इसका मतलब क्या है, उनको वो भी नहीं पता है। वो पता होना बहुत जरूरी है, वो पता होता है तो आप एग्जैक्ट उस चीज को हिट कर पाते हो जो तिलक करवाएंगे। बेसेंट का होम रूल लीग क्या बोल रहा है, बेसेंट के बारे में बता रहा है कि सितंबर 1916 में मद्रास में होम रूल लीग की इन्होंने स्थापना की घोषणा की। इनका कोर रीजन क्या था, मद्रास वाला था, लेकिन इनकी ब्रांचेस बहुत ज्यादा थी, मोर देन 200 इनकी ब्रांचेस दिखाई देती हैं। जॉर्ज अरुंडेल लीग का संगठन सचिव इन्हें नियुक्त किया गया। इनका नाम याद करना है, फैक्चुअल टाइप का, इसको ध्यान रखेंगे। यद्यपि बेसेंट की लीग का संगठन तिलक की होम रूल लीग की तुलना में कमजोर था, लेकिन सदस्यों की संख्या यानी जो फॉलोअर्स थे उसके या नंबर ऑफ ब्रांचेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी विस्तृत था, लेकिन संगठित उतना नहीं था, प्रॉपर नहीं था जितना तिलक का था, क्योंकि भाई तिलक को एक राजनीतिक रूप से बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा था, लंबा एक्सपीरियंस जो उनके होम रूल लीग, लीग में दिखाई देता है। बेसेंट की लीग में अरुंडेल के अलावा वाडिया हो गए, रामास्वामी अय्यर हो गए, इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, होम रूल लीग आंदोलन के कार्यक्रम, बिल्कुल ये एक कहानी टाइप का बता रहे हैं, ये करते क्या थे, तो बेसिक इनके ऑब्जेक्टिव्स दो तीन ध्यान रखना है। क्या, भारतीयों को राजनीतिक रूप से शिक्षित करना, ब्रिटिश सरकार के सामने होम रूल की डिमांड रखना। तो आंदोलन का मुख्य यही था उद्देश्य कि भारतीय जनमानस को होम रूल अर्थात स्वशासन के वास्तविक अर्थ से परिचित कराना कि इसका मतलब क्या होता है। भारत के राजनीतिक दृष्टिकोण से पिछड़े लोग जो थे या क्षेत्र थे जैसे गुजरात, सिंध, वहां पर भी अपनी पैठ बनाना, क्योंकि ये लोग जब भी कोई मूवमेंट होते थे, सॉरी सिंध, ये लोग जब भी कोई मूवमेंट होता था उसमें थोड़ा सा सेपरेट रहते थे, तो इन लोगों को भी कनेक्ट करना। आंदोलन का उद्देश्य पुस्तकालय, अध्ययन कक्ष, जनसभा सम्मेलन का आयोजन कर लोगों में राजनीतिक शिक्षा देना। क्या मतलब कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा इसके बारे में बताना। बताने का तरीका क्या होता है, एक एजुकेशन सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम के लिए डायरेक्ट आप नहीं घुस सकते, तो फिर जो लाइब्रेरीज वगैरह है वहां पर इस तरह की पुस्तकें निकाली जाए, इस तरह की पत्रिकाएं निकाली जाए, सभाएं आयोजित की जाए, नाटक वगैरह आयोजित किया जाए और उनको शिक्षित किया जाए। आज आप नहीं देखते हो नाटक वाटक, पहले क्या होता था, होता हमारे घर पे मदारी वाला आता था, सपेरे वाला आता था, हम बहुत मतलब एक्साइटेड रहते थे। फोन होता ही नहीं था, टीवी होता था वो भी लाइट आधी नहीं आती थी। अब अब थोड़ा सा क्या है, हम बहुत ही ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड हो चुके हैं अपने मोबाइल के साथ में। पहले ऐसा नहीं था, तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें थी, लोग कनेक्ट करते थे। इसके लिए लीग ने समाचार पत्र, राजनीतिक विषयों पर विद्यार्थियों की कक्षाओं का आयोजन, पैम्फलेट, आप न्यूज़पेपर खोलिए पूरा भरा रहता है ना, धर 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 गिरता है कि यहाँ पे बर्गर मिलेगा, यहाँ पे पिज्जा मिलेगा, तो ऐसे पैम्फलेट्स होते थे जिसमें ये अपनी विचारधारा को रखते थे, बताते थे कि इसका मतलब क्या होता है। पोस्टर्स के माध्यम से, पोस्ट कार्ड के, नाटकों के, धार्मिक गीत, अलग अलग तरीका जिससे लोग कनेक्ट कर सकते, उनका माध्यम का प्रयोग करके ये होम रूल लीग स्वराज की बात कर रही थी। ओके, लीग ने अपने उद्देश्यों की सफलता के लिए कोष भी बनाया, क्योंकि ये देख रहे हो ये जो पैम्फलेट छप रहे, पोस्टर छप रहे, पोस्ट कार्ड, नाटक, ये सब किधर से होगा, इसके लिए पैसा चाहिए ना, तो इसके लिए इन्होंने एक अपना कोष भी बनाया था तथा धन एकत्रित किया कि भाई यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो फंड डालें, पैसा थोड़ा सा डोनेट करें। सामाजिक कार्यों का आयोजन किया, स्थानीय प्रशासन में कार्यों की भागीदारी निभाई। लीग ने स्थानीय कार्यों के माध्यम से बहुसंख्यक भारतीयों से जुड़ने का प्रयास किया। स्थानीय कार्य का मतलब है कि लोगों से कनेक्ट करने के लिए लोकल लेवल पर कुछ भी काम करना जिससे उनसे जुड़ सके। अनेक प्रमुख राष्ट्रवादी नेताओं ने लीग की सदस्यता ग्रहण की। बोल रहे बहुत सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स थे जो आगे चल के लीग की मेंबरशिप लेते हैं। हालांकि कांग्रेस ने इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं किया, लेकिन फिर भी बहुत सारे कांग्रेस के लीडर्स थे जिनको इसकी एक्टिविटी अच्छी लगी और वो इससे जुड़ेंगे, जिनमें नाम दे रहा मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, भूला भाई देसाई, चितरंजन दास, मदन मोहन मालवीय, मोहम्मद अली जिन्ना, तेज प्रताप सप्रू और लाला लाजपत राय। ये जो नेम्स है ना वो आपको वर्ड टू वर्ड रटा होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है। तो ये चार पांच ऐसे लीडर्स हैं जिनका आपको नाम पता होना चाहिए जो होम रूल लीग की मेंबरशिप लेते हैं। इनमें से कुछ नेताओं को स्थानीय शाखाओं का प्रमुख भी नियुक्त किया गया, क्योंकि होम रूल लीग बहुत सारे ब्रांचेस ओपन कर रही थी और ये सारे एक्सपीरियंस पॉलिटिकल लीडर थे, तो इनको वहां पे अपॉइंट किया जाता था एज अ क्या बोलते हैं आ, जो भी है कि आप वहां पे एज अ हेड अपॉइंट होंगे और चीजों को मैनेज करेंगे। अनेक अतिवादी राष्ट्रवादी जिनका कांग्रेस की कार्यप्रणाली से मोहभंग हो चुका था। अतिवादी मतलब कौन? मतलब यही जो उग्र राष्ट्रवादी हैं, पहले नहीं लेकिन बाद में ऐसे कई सारे उग्र राष्ट्रवादियों ने भी होम रूल लीग की मेंबरशिप ली। गोपाल कृष्ण गोखले की सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के अनेक सदस्यों ने भी आंदोलन की सदस्यता ग्रहण की। ये अपने आप में बड़ा यूनिक है। गोपाल कृष्ण गोखले जो थोड़े से कट्टर थे किस पॉइंट ऑफ व्यू से, उग्र राष्ट्रवादियों के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उनको उनकी चीजें समझ नहीं आती थी। लेकिन आगे चल के गोखले की जो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी बनाई गई थी उसके मेंबर्स जाके लीग की मेंबरशिप ले रही हैं। एंग्लो इंडियंस, बहुसंख्यक मुसलमान, दक्षिण भारत की गैर ब्राह्मण जातियां इस आंदोलन से दूर रहीं। तो क्या होम रूल लीग से पूरे इंडिया के सभी लोग कनेक्ट कर पाए? नहीं। बोल रहे कि जो बहुत सारे मुस्लिम्स थे, एंग्लो इंडियंस जो विदेशी भारत में आकर बस के यहीं पर रूल सॉरी यहीं पर रहने लग गए थे, दक्षिण भारत की बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो थी वो कहीं ना कहीं इससे दूर बनी हुई थी, क्योंकि उनका विश्वास था कि होम रूल का तात्पर्य हिंदुओं मुख्यतः उच्च जातियों के शासन से है। समझ में आ गया? तो जो अपने आप में छोटी चीजों से फ्रस्ट्रेटेड है उनको लगेगा क्या ये इतनी बड़ी बात करना है, हम तो अभी छोटे में ही उलझे हुए हैं, ठीक है। आगे बोल रहे हैं लीग के प्रति सरकार का रुख। अब जो होम रूल लीग बना और ये अपना जो काम कर रहा है, पत्र पत्रिकाएं, समाचार पत्र, सभाएं आयोजित करना, नाटक आयोजित करना, तो ब्रिटिश सरकार शांत तो रहेगी नहीं, भले वहां पे वर्ल्ड वॉर चल रहा है, ब्रिटिश सरकार यहाँ पे छील देगी। वही किया उसने। सरकार ने लीग के समर्थकों पर कड़ी कार्यवाही की। बोला अच्छा तुमको होम रूल लीग का मेंबर मेंबरशिप लेना, जाओ तुम मेंबरशिप लो, तुमको हम बताते हैं। तो बहुत सारे ऐसे छात्रों पर कठोर कार्यवाही की गई जिन्होंने होम रूल लीग की मेंबरशिप ली, उनको आ, स्कूल से, कॉलेजेस से निकाल दिया गया। राजनीतिक सभाओं में उनके भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया कि अगर कोई भी स्टूडेंट ऐसे सभाओं में पार्टिसिपेट करता है, क्योंकि एक ये यंग जनरेशन निकल रही थी जिसको होम रूल लीग प्रशिक्षित करना चाहता था और गवर्नमेंट कहीं ना कहीं इससे डरती थी। बोले अगर तुम जाओ वहां पर फिर तुमको हम बताते हैं। बाल गंगाधर तिलक, उनको भी छोड़ा नहीं, क्योंकि तिलक और बेसेंट दो ही इसके मुखिया थे। तो बाल गंगाधर तिलक जो है उसके विरुद्ध आ, उनके विरुद्ध कोई भी नाटक करके कि भैया ये लोगों को उकसा रहे हैं, इनकी पत्रिकाओं में देशद्रोह की भावना दिखाई दे रही है, इस टाइप की चीजें, तो इन पर मुकदमा दायर किया गया। उनके पंजाब और दिल्ली में एंट्री पर रोक कर दिया कि ना जाएंगे ना लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाएंगे। वहीं एनी बेसेंट को तो छोड़ा ही नहीं, उनको तो उठा के गिरफ्तार कर लिया गया। जून 1917 में एनी बेसेंट और उनके सहयोगी को वाडिया और अरुंडेल, इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। इन गिरफ्तारियों के विरुद्ध राष्ट्रव्यापी प्रतिक्रिया। अब ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट क्या सोच रही थी कि जब <clears throat> तिलक पर रोक लगाएंगे, एनी बेसेंट और उनके जो मुख्य कार्यकर्ता है उनको अरेस्ट कर लेंगे, तो कहीं ना कहीं ठंडा पड़ जाएगा ये जो मांग हो रही है। ठंडा नहीं हुआ और लोगों के अंदर गुस्सा आ गया कि भाई ये तो बहुत पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे थे, ये तो तुमने गड़बड़ करा इनको अरेस्ट करना, और राष्ट्रवादी प्रक्रिया हुई और लोग कनेक्ट हो गए और ज्यादा दबाव के साथ सरकार पर इन्होंने डिमांड उठाई, ठीक है। अत्यंत नाटकीय ढंग से सुब्रमण्यम अय्यर ने अपनी सर की उपाधि त्याग दी, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो दिया था। तिलक ने सरकारी दमन के विरोध में अहिंसात्मक प्रतिरोध का कार्यक्रम चलाया कि हम गवर्नमेंट के खिलाफ प्रतिरोध करेंगे, और वो प्रतिरोध कैसा होगा, अहिंसात्मक प्रतिरोध होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमें चीज दिखाई देती है।
चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, नेक्स्ट यहाँ पर बता रहे हैं कि सरकारी, सॉरी आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, सरकारी कुचक्र के विरोध में, यानी कि ये जो सरकार जो है गलत तरीके से दमन कर रही थी, शांतिपूर्ण जो इनकी डिमांड थी उसका भी दमन कर रही थी, उसके विरोध में आंदोलनकारी और ज़्यादा संगठित हो गए। कई दूसरे राष्ट्रवादी जो इसमें सम्मिलित नहीं थे उन्हें सरकार का बिहेवियर बहुत अजीब लगा और वो भी इसमें सम्मिलित हो गए। 20 अगस्त 1917 को भारत सचिव मॉन्टेग्यू के माध्यम से ब्रिटिश सरकार ने घोषणा की कि युद्ध के बाद भारत में स्वायत्त संस्थाओं के क्रमिक विकास की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी जाएगी। और यही वो पॉइंट था जो कि होम रूल के लिए एक सक्सेस दिखाई दिया है ना। मतलब जो अभी तक बोल रहे कि नहीं भाई तुम्हारी कोई डिमांड नहीं मानेंगे और इन्होंने अरेस्टिंग वरेस्टिंग कर दी, अब उसके बाद से जब भारतीयों ने प्रतिक्रिया दिखाई तो मॉन्टेग्यू जो बैठा हुआ है भारत सचिव बन के ब्रिटेन में, वो अब वहां से घोषणा करेगा कि जैसे वॉर खत्म होगा, आप होम रूल चाहते हैं तो ये एक दिन में नहीं, धीरे धीरे भारत में स्वायत्त संस्थाओं का क्रमिक विकास किया जाएगा कि इंडियंस जो है वो खुद अपना रूल चालू करेंगे, धीरे धीरे संस्थाओं में आपकी भागीदारी बढ़ाई जाएगी, लेकिन कब बढ़ाई जाएगी ये कुछ यहाँ पर नहीं बताया गया। सरकार ने भी सितंबर 1917 में एनी बेसेंट को जेल से रिहा कर दिया तो लोग थोड़े ठंडे पड़ गए कि एनी बेसेंट को चलो छोड़ दिया है, बोल रहा है कि वर्ल्ड वॉर के बाद से हम स्वायत्त संस्थाओं के विकास पर काम करेंगे। इसके पश्चात से म्यूचुअली होम रूल लीग का जो एक ये आंदोलन था उसको खत्म कर दिया गया। अब बोल रहा है कि क्या रीजन था कि होम रूल लीग जो है धीमा पड़ गया, उंगलियों में ही पॉइंट्स है भाई, सीधा सा रीजन है, आपकी बात को वो मानने के लिए बोल रहे हैं, आ, जो एनी बेसेंट थी उनको छोड़ दिया, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर शांति हमें दिखाई देगी। आंदोलन में प्रभावी संगठन का अभाव, एक तो एक प्रॉपर संगठन हमें दिखाई नहीं दिया क्योंकि थोड़ा सा ना ज़्यादा ना ये स्कैटर्ड टाइप का था, मतलब आ, आ, तिलक जी अलग तरीके से कर रहे हैं, यहाँ पर एनी बेसेंट अलग तरीके से करेंगे, कांग्रेस भी पूरी तरह से यहाँ पे समर्पित नहीं है, तो उसकी वजह से एक वो एक यूनिटी टाइप का स्ट्रक्चर होता है ना कि एक ही लीड कर रहा है एक प्रोसेस से, वो हमें नहीं दिखाई देता है, वरना इसका थोड़ा ज़्यादा बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता था। 1917 से 1918 में हुए सांप्रदायिक दंगों का आंदोलन पर नकारात्मक पड़ा। इस आंदोलन के दौरान जब ब्रिटिश इनका दमन कर रही थी तो कुछ लोगों ने भी यहाँ पर हमें दिखाई देता है संप्रदाय के नाम पर, धर्म के नाम पर कुछ दंगे कर दिए थे, जिसकी वजह से लग रहा था कि आंदोलन कहीं गलत रूप ना धारण कर ले। एनी बेसेंट की गिरफ्तारी के पश्चात कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करने वाले उदारवादी सरकार द्वारा सुधारों का आश्वासन देने पर बेसेंट को जेल से रिहा करने पर शांत हो गए। उनको लगा कि कई सारे उदारवादी जो फेवर में आ गए थे होम रूल लीग के, लेकिन जब एनी बेसेंट को छोड़ दिया गया और उन्होंने बोला कि हम आपके लिए कानून लेकर आएंगे, तो कहीं ना कहीं उदारवादी शांत हो गए। बेसेंट द्वारा आंदोलन को सुयोग्य नेतृत्व आगे नहीं दिया गया, क्योंकि जो तिलक लेकर आए थे ना, आ, क्या बोलते हैं, आ, प्रतिरोध की बात की। तिलक ने बोला कि हम यहाँ पर आपका अहिंसात्मक प्रतिरोध करेंगे, ब्रिटिश खिलाफ के, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ प्रतिरोध करेंगे अब हम। तो एनी बेसेंट को ये चीज़ अच्छी नहीं लगी कि प्रतिरोध की भावना यहाँ पर नहीं लाई जानी चाहिए, और उसके बाद से वो चीज़ों को प्रॉपरली उस हिसाब से मैनेज नहीं कर पाए, उनका थोड़ा मोह भंग हो गया, सुयोग्य नेतृत्व नहीं मिला। दूसरी तरफ आगे चलकर हम देखते हैं कि बाल गंगाधर तिलक को एक केस मिलता है, उस केस के चक्कर में सितंबर 1918 में उन्हें दूसरे देश जाना होता है, तो वो चले गए जो लीड कर रहे थे यहाँ पे प्रॉपरली। तो कहीं ना कहीं आंदोलन नेतृत्व विहीन हो गया। नेतृत्व विहीन होगा तो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा ना, जो उसको लीड करने वाले लीडर्स हैं वही गायब है, है ना। आगे बढ़ते हैं, होम रूल लीग आंदोलन की उपलब्धि। अब इस लीग का इंपैक्ट क्या हुआ, क्विक नहीं लॉन्ग टर्म में हमें इसका इंपैक्ट दिखाई दिया। सबसे अच्छा इंपैक्ट तो ये था कि लोगों को शिक्षित किया गया राजनीतिक रूप से कि होम रूल होता क्या है, है ना। तो आंदोलन ने केवल शिक्षित वर्ग के स्थान पर जन सामान्य की महत्ता को प्रतिपादित किया, आम लोगों को भी राजनीतिक शिक्षा दी, लोगों को ज्यादा कनेक्ट किया। इसने देश और शहरों के मध्य सांगठनिक संपर्क स्थापित किया, यानी ये जो इनकी बहुत सारी ब्रांचेस खुल रही थी, जैसे एनी बेसेंट की मोर देन 200 ब्रांचेस, या तिलक के हम देखते हैं कि छः संगठन में ये काम करते हैं। तो बेसिकली इसके माध्यम से लोग ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं और रीजनल लेवल पर कोई उनको लीड कर रहा है, वो हमें दिखाई दिया, जो आगे आगे काम आएगा, क्योंकि आगे ये चीज़ काम आएगी कि जो वहाँ पे लीड कर रहा था आगे जो मूवमेंट स्टार्ट होगा तो वैसे वहाँ पर लोग प्रिपेयर्ड है कि उनको कोई लोकल लीडर है लीड करेगा और वो लीडर कनेक्टेड है यहाँ पर जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, तो वो एक जो कनेक्शन है ना, लिंक जो अब बना शहरों के बीच में, कस्बों के बीच में, वो आगे नेशनल मूवमेंट में काम आएगा। आंदोलन ने जुझारू राष्ट्रवादियों की एक नई पीढ़ी को जन्म दिया, जो यंग जनरेशन थी, उसने भारतीय जन सामान्य को राजनीति के गांधीवादी आदर्शों के प्रयोग हेतु प्रशिक्षित किया। यानी इस मूवमेंट में हमें पूरी तरह से अहिंसा दिखाई देती है, एक सांप्रदायिक विद्रोह को छोड़कर धर्म के नाम पर जो हुआ था, उसके अलावा हम देखते हैं पूरी तरह से यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, किसी भी तरीके की हिंसा नहीं थी, अहिंसा पर यह पूरा आधारित था। और गांधी जी भी आगे अहिंसा की बात करेंगे तो लोग इस होम रूल लीग आंदोलन में कहीं ना कहीं उस अहिंसा के तत्व से रूबरू हो गए थे। अगस्त 1917 में मॉन्टेक की घोषणाएं और चेम्सफोर्ड सुधार काफी हद तक होम रूल लीग से प्रभावित थे। होम रूल लीग जो डिमांड कर रही थी, 1917 में जो एक्ट का प्रोविजन दिया गया था, एक्ट तो बाद में बनकर आता है ना, आ, हमें दिखाई देता है 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, वो तो बात की बात है, लेकिन पहले जो इसका प्रोविजन पेश किया गया वो कहीं ना कहीं होम रूल लीग जो डिमांड कर रही थी उससे काफी प्रेरित था, क्योंकि आप आगे देखोगे मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में जो आ, क्या बोलते हैं डायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पर लाया जाएगा पहली बार। डायरेक्ट इलेक्शन में आ, जो थोड़ा हमें दिखाई देता है शिक्षा, आ, कर या फिर कितनी संपत्ति, उस आधार पे काफ़ी सारे लोगों को इलेक्शन में वोटिंग करने का राइट वगैरह दिया जाता है। इसके अलावा भी हम देखते हैं दो हाउस बनते हैं, लोअर हाउस अपर हाउस वाला कंसेप्ट यहाँ पर लाया जाता है। और हम देखते हैं प्रांतीय स्वायत्तता ला दी जाती है, सॉरी यहाँ से प्रांतों को कुछ सब्जेक्ट्स दिए जाते हैं, यानी कि डायआर्की वाला कंसेप्ट आया था, सब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन हमें पहली बार यहीं दिखाई देता है। तो काफ़ी सारे चेंजेस इसमें लाए थे जो होम रूल लीग से कहीं ना कहीं प्रभावित थे। ये सब आप पढ़ोगे पॉलिटी में। ओके, बोल रहे हैं कि तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन हुआ 1916 में, और उस अधिवेशन में नरम दल गरम दल मिले। तो ये भी तो होम रूल लीग का ही एक आ, फायदा हम बोल सकते हैं, रिजल्ट बोल सकते हैं, आउटपुट बोल सकते हैं कि गरम दल नरम दल दोनों मिल चुके थे। और इसके बाद से जो आगे राष्ट्रीय आंदोलन होगा वो बहुत ज़्यादा एनर्जी के साथ होगा, उसमें अलग लेवल का ही हमें इम्पैक्ट दिखाई देगा। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस लखनऊ में सेशन होता है। वो सेशन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अतिवादियों का कांग्रेस में पुनः प्रवेश, यानी कि उग्र राष्ट्रवादी को कांग्रेस ने वापस से अपने में मिला लिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये। दूसरा, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लखनऊ में आयोजित हुआ, जिसकी अध्यक्षता उदारवादी नेता अंबिका चरण मजूमदार ने, तो अब कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, उदारवादी नेता ने इसको लीड किया और बहुत ही पोलाइट वे में जो उग्र राष्ट्रवादी थे उनका welcome किया गया। ठीक है, आगे बोल रहा है कि क्या कारण था, क्या रीजन था कि ये दोनों एक हो गए। थोड़े सा आपको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें क्लियर होनी चाहिए। तो बोल रहे हैं कि कारण बहुत सारे थे। पहला, पुराने विवाद अब अप्रासंगिक थे, यानी वो जो बोल रहे थे कि हमको जनमानस को लेकर चलना चाहिए, नहीं लेकर चलना चाहिए, अब उसका कोई मतलब नहीं था, क्योंकि उदारवादियों को भी कहीं ना कहीं पता था कि बिना लोगों के सपोर्ट के ब्रिटिश गवर्नमेंट दबाव में नहीं आएगी। उदारवादी और अतिवादी दोनों ने यह महसूस किया कि विभाजन से राष्ट्रीय आंदोलन की राजनीतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो गई। उदारवादियों को पता लगा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट पे ज्यादा दबाव नहीं है जनता का, तो वो कानून भी जो है ऐसे ही ला रही है अपने हिसाब के। और उग्र राष्ट्रवादियों को पता लगा कि उदारवादी का सपोर्ट नहीं है, तो देखो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमें उठा के जेल डाल दिया या फिर देश निकाला दे दिया। तो दोनों को पता था हमें एक साथ मिलकर चलना पड़ेगा। एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक दोनों दलों में एकता के अथक और सराहनीय प्रयास किए थे। इन दोनों का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल था वापस से दोनों को जोड़ने में। उदारवादियों की भावनाओं को सम्मान देते हुए, आप जब जोड़ रहे हो तो आप अपना कुछ अप्रोच रखोगे ना, तो आप तिलक क्या बोलेंगे? तिलक बोलेंगे कि देखिए आपका बिल्कुल अप्रोच सही है और हमें भारत में प्रशासनिक सुधारों का ही अभी बात करना चाहिए, कोई जन आंदोलन का भी हमें बात नहीं करना चाहिए। तो उदारवादियों को बड़ा अच्छा लगा कि हाँ भाई बात तो सही कह रहा है आदमी, ये हमारी बात को समझ गया जो हम इसको काफी टाइम से समझाना चाह रहे हैं। दो प्रमुख उदारवादी नेता जो है इसी समय उनकी मृत्यु हो जाती है, गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज शाह मेहता। ये ऐसे उदारवादी नेता थे जो कहीं ना कहीं उग्र राष्ट्रवादियों के कट्टर विरोधी थे। तो यहाँ पर हमें क्या दिखाई दिया कि जब उनकी मृत्यु हो गई तो ज्यादा झुकाव आ गया कि दोनों को मिल जाना चाहिए। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता, इसी बीच हमें एक फेमस ट्रीटी दिखाई देती है कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मुस्लिम लीग का गठन हुआ था 1906 में, मुस्लिम लीग को लग रहा था कि भाई हम अलग ही कुछ उखाड़ लेंगे ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ मिलकर, लेकिन जब 1906 में मुस्लिम लीग के गठन होने के बाद और स्वदेशी आंदोलन खत्म होने के बाद जो भी उनको परिणाम दिखा उससे वो काफी क्षुब्ध हो गए। यहाँ पे कुछ चीजें बता रखी है। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में एक और अन्य महत्वपूर्ण उपलब्धि दिखाई दी, कांग्रेस और लीग के बीच में समझौता। क्या है ये? दोनों सरकार ने एक दूसरे के सामने अपनी मांग रखी और दोनों ने उसको एक्सेप्ट किया। कांग्रेस और लीग के मध्य यह समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि इस समय युवा क्रांतिकारी आतंकवादियों में मुस्लिम लीग की अच्छी पकड़ थी, यानी वो जो रिवॉल्यूशनरीज थे उनका लीग के साथ में अच्छा कनेक्शन था। लीग के कांग्रेस के समीप आने से कांग्रेस के साम्राज्यवादी विरोधी अभियान को और ज्यादा बल मिल गया ना, यानी अब वो लीग भी उसके सपोर्ट में, जिसको ब्रिटिश यूज कर रहे थे अभी तक कांग्रेस के खिलाफ स्वदेशी मूवमेंट में, अब वो उनके सपोर्ट में आ जाएगी। क्यों आए थे वो भी कारण जानना जरूरी है। ऐसा क्या हुआ कि अचानक जो मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन ही ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कांग्रेस को मैनेज करने के लिए कराया था, वो मुस्लिम लीग ही कांग्रेस से जाके हाथ मिलाएगी। तो यहाँ पर कुछ कारण दिया है, हमें इस कारण में बहुत डिटेल में नहीं जाना है, बस बेसिक देखिए। 1912-13 में बाल्कान युद्ध हुआ। बाल्कान युद्ध में हमें पता लगता है कि ब्रिटेन जो था उसने तुर्की की सहायता से इनकार कर दिया और भारत में कौन रूल कर रहा है? ब्रिटिश गवर्नमेंट रूल कर रही है। मुस्लिम लीग कहीं ना कहीं तुर्की में जो पद चलता था खलीफा का पद, वो जो खलीफा होते थे वो पूरे जितना भी विश्व का मुस्लिम संप्रदाय दिखाई देता है उन सबके रिप्रेजेंटेटिव या मुखिया के तौर पर थे। तो कहीं ना कहीं मुस्लिम लीग को ऐसा था कि हम ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं तो जो तुर्की है इसकी सहायता करेगा ब्रिटेन, लेकिन ब्रिटेन ने ऐसा नहीं किया, उसने किनारा कर लिया। इसके कारण यूरोप में तुर्की की शक्ति बहुत कम हो गई, उसके काफी सारे क्षेत्र जो थे वो उसके हाथ से निकल गए। यही वो टाइम था जब मुस्लिम लीग ने कांग्रेस से सहयोग करने का निश्चय किया। उसको लगा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट धोखा देकर चली गई, तो अब हमें इसका साथ छोड़ के किधर जाना चाहिए, अब हमें जाना चाहिए कांग्रेस का सपोर्ट लेकर ब्रिटिश सरकार से अपनी बात मनवानी चाहिए। ठीक है, तो वो थोड़ा धार्मिक तत्व उन पर हावी था लीग पर। बंगाल विभाजन जिसके लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट का सपोर्ट करा, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन्हें खड़ा करा और बुलवाया, बोला बंगाल विभाजन सही है, उन्होंने बोला बिल्कुल बंगाल विभाजन सही है। वही बंगाल विभाजन जो है,
पाँच बजे क्लास है।
वही बंगाल विभाजन के बारे में हमें पता लगता है कि उन्नीस सौ पाँच में इस विभाजन इस विभाजन को 1911 में रद्द कर दिया जा रहा है। अब मुस्लिम लीग को लग रहा है ये क्या हमारे साथ धोखा। ब्रिटिश सरकार द्वारा अलीगढ़ में विश्वविद्यालय स्थापना जो की गई थी की गई थी और उसको जो डोनेशन देना था उसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं लग रही ले रही थी। तो मुस्लिम लीग को लगा कि आप क्यों नहीं इंटरेस्ट ले रहे हो, आप तो बोल रहे थे कि आप एजुकेशन को हमारे प्रमोट करोगे, हमें फंडिंग दोगे, अब तो आप ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हो क्योंकि काम निकल गया आपका। 1912 में लीग का कलकत्ता अधिवेशन हुआ और इस अधिवेशन में लीग ने निश्चय किया कि वो भारत के अनुकूल स्वशासन की स्थापना में किसी अन्य समूह या सहयोग का सॉरी किसी अन्य समूह या दल का सपोर्ट कर सकती है। बेसिकली लीग का ऐसा कहना था कि अगर कोई ऐसा है जो चाह रहा है स्वशासन तो अब हम उनका सपोर्ट करेंगे। ठीक है, इस प्रकार कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के स्वशासन की अवधारणा समान हो गई। अब दोनों स्वशासन की बात करेंगे तो एक पटल पे आ जाएंगे। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो सरकार की दमनकारी नीति थी उसने युवा मुसलमानों में भय व्याप्त कर दिया था, तो उनको कहीं ना कहीं डर लग गया था इस बार ब्रिटिश गवर्नमेंट से। और मौलाना अबुल अब्दुल कलाम आज़ाद के पत्र अल हिलाल, मोहम्मद अली के पत्र कॉमरेड को सरकारी दमन का निशाना बनना पड़ा। यानी ऐसे जो पत्र पत्रिकाएं थी उनको रोका जा रहा था, हर तरीके से, जिस भी तरीके से दमन हो सकता था वो किया जा रहा था। दूसरी ओर अली बंधु, मौलाना आज़ाद, हसरत मोहानी, इन सबको नज़रबंद कर दिया गया। नज़रबंद का मतलब होता है कि आपको बिना किसी कारण, बल्कि ये बोल के कि हमें पता है अगर ये व्यक्ति बाहर घूम रहे हैं तो कोई ये कांड कर सकते हैं, तो जो क्राइम हुआ नहीं है लेकिन क्राइम हो सकता है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर किसी को आप बंद कर देते हो उसको नज़रबंद कहते हैं। आज भी हमें देश में कुछ ऐसे एक्ट दिखाई देते हैं। लखनऊ समझौते के प्रावधान, ये थोड़ा सा बस हम देख लेते हैं। लखनऊ समझौते के क्या क्या प्रावधान थे। कांग्रेस द्वारा उत्तरदायी शासन की मांग को लीग ने स्वीकार किया। कांग्रेस बोली कि अब हम डिमांड करेंगे ब्रिटिश गवर्नमेंट से कि हमें कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट चाहिए, वो गवर्नमेंट जो लोगों के प्रति रिस्पॉन्सिबल हो, आंसरेबल हो। लीग ने बोला बिल्कुल ठीक, हम भी बोलेंगे। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था को स्वीकार करा। मैं पहले भी बता चुकी हूँ, 1909 में लाया था पहली बार communal based separate electorate system, यानी धर्म के आधार पे। यानी अब ये नहीं था कि मुस्लिम्स के लिए सीट रिजर्वेशन की 1909 के एक्ट में लाया गया था कि सीट रिजर्वेशन ही नहीं, बल्कि अब मुसलमानों का नेता मुसलमान ही बनेगा। अगर दो सीट रिजर्व है तो उन दो सीट्स पर ना केवल मुस्लिम कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे, बल्कि उनके जो वोटर्स होंगे वो भी केवल और केवल मुस्लिम्स ही होंगे। तो वो हमें यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। तो इसको कांग्रेस ने एक्सेप्ट कर लिया और ये एक्सेप्ट किया तो मुस्लिम लीग खुश हो गई। प्रांतीय व्यवस्थापिका जो थी, जितने भी लेजिस्लेचर थे उन सब में मुस्लिम्स के लिए अलग से सीट रिजर्व की गई, उसका प्रोविजन यहाँ पर कर दिया गया। इवन जो सेंट्रल लेजिस्लेचर था वहां पर भारतीय सदस्यों में से एक बटा नौ जो हिस्से थे वो मुस्लिम लीग के लिए आ, आ, पूरी तरह से आ, सुरक्षित कर दिए गए, जो हमें यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा आज का सेशन। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, सब कुछ आप कनेक्ट कर लिए होंगे। ये थोड़ा सा मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पढ़ लेना, सॉरी कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर देना, बता देना, तो हम नेक्स्ट सेशन में उसको डेफिनेटली कवर करेंगे। कोर क्या था 1916 में कांग्रेस का मिलना, लीग का मिलना, होम रूल लीग का फॉर्मेशन, उसके क्या आउटपुट हुए, सरकार का क्या रिएक्शन हुआ, ये सारी चीजें हमने आज के सेशन में देखी, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नए सेशन में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.
पेपर नीचे लगा देना। हाँ कोई और नहीं। मैं रिकॉर्डिंग आपको देता हूँ मैम।
ये।